नमस्कार, मैं हूं आपके संग nityam मंत्र यंत्र तंत्र vastu के विशेष कार्यक्रम के साथ। काल भैरव भगवान को शिव जी का रौद्र स्वरूप बताया गया है। इन्हें काशी का कोतवाल भी कहा जाता है। अपने भक्तों के लिए बाबा भैरव दयालु, कल्याण करने वाले और शीघ्र ही प्रसन्न होने वाले देव माने जाते हैं। प्रत्येक माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि काल भैरव को समर्पित है। इस दिन काल भैरव की पूजा की जाती है, लेकिन मार्गशीर्ष माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि का खास महत्व है, क्योंकि इस दिन भगवान काल भैरव का अवतरण हुआ था। काल भैरव जयंती के दिन बाबा काल भैरव की विधि विधान से पूजा की जाती है। बाबा काल भैरव की पूजा करने से भय से मुक्ति प्राप्त होती है। कहते हैं कि अच्छे कर्म करने वाले पर काल भैरव मेहरबान रहते हैं, लेकिन जो अनैतिक कार्य करता है उनके लिए उनके प्रकोप से बच पाना बहुत ही मुश्किल होता है। शास्त्रों में काल भैरव का वाहन कुत्ता माना गया है। यदि ऐसे में अगर आप काल भैरव को प्रसन्न करना चाहते हैं तो काल भैरव जयंती के दिन आप काले कुत्ते को भोजन भी करा सकते हैं। इस बार काल भैरव जयंती होगी 5 दिसंबर मंगलवार के दिन। इस दिन मेडिटेशन का आयोजन किया गया है, जिसका समय होगा मॉर्निंग में सात बजकर के सात बजकर के तीस मिनट तक और इवनिंग में होगा सात से लेकर के सात तीस तक। यानी कि आप मॉर्निंग में भी सात से साढ़े सात के बीच आप इस मेडिटेशन में भाग ले सकते हैं और इवनिंग समय में भी, शाम के समय में भी सात से साढ़े सात के बीच आप इस मेडिटेशन में भाग ले सकते हैं। अब इस मेडिटेशन में अगर आप पार्टिसिपेट करते हैं तो इससे क्या आपको लाभ मिलेगा? देखिए, काले जादू और बुरी नज़र जैसी नकारात्मक जो शक्ति है उससे आपको सर्वोच्च सुरक्षा का आशीर्वाद प्राप्त होगा। स्वास्थ्य, धन संबंधी और मनोकामना पूर्ति के लिए भी यह सहायक होगा। अहंकार का नाश होगा और व्यक्ति का आध्यात्मिक यात्रा में प्रगति में भी आपकी सहायक ये मेडिटेशन सिद्ध होगा। शनि दोष पर काबू पाने के लिए भी ये सहायक होगा। पैतृक समस्याओं, पितृ दोष पर भी काबू पाने में ये बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। भय और शत्रु पर काबू पाने के लिए इस मेडिटेशन में आप जरूर ही पार्टिसिपेट करें। देखिए, जब हम सभी एक ही समय पर और एक ही उद्देश्य के लिए एक साथ ध्यान करते हैं, मेडिटेशन करते हैं, तो जो ऊर्जा उत्पन्न होती है वह हमारे दैनिक ध्यान के दौरान दिनों, महीनों और यहाँ तक कि वर्षों तक अनुभव की गई ऊर्जा से हजार गुना अधिक होती है।
इस ग्रुप ध्यान से उत्पन्न जबरदस्त ऊर्जा प्रतिभागियों की रुकावटों को दूर करके समस्याओं को ठीक करने में मदद करती है। इससे आपके जीवन की समस्याएं हल हो जाती है। यह दिव्य सकारात्मक ऊर्जा पैदा करके न केवल प्रतिभागियों को बल्कि दुनिया को भी ठीक करता है। यह वैश्विक ध्यान हमारे लिए मानवता की सेवा करने और आध्यात्मिक रूप से विकसित होने का भी एक अवसर है, इसलिए इसमें आप जरूर शामिल होइए। ध्यान के लिए एक समान दिशा निर्देश है, इसको आप जरूर ही फॉलो करें। सबसे पहली चीज, ध्यान के लिए किसी स्थान पर आरामदायक स्थिति में ऊनी चटाई पर आप बैठ सकते हैं। जिसको बैठने में दिक्कत है वो कुर्सी का भी उपयोग कर सकते हैं, लेकिन अपने पैरों के नीचे ऊनी चटाई अवश्य रखिए। रीढ़ की हड्डी सीधा रखें और ध्यान के लिए पूर्व या उत्तर की ओर अपना मुख करके बैठिए। शरीर में ऊर्जा केंद्रों को संतुलित करने के लिए 9 बार ओम का जाप करें। 3 से 5 मिनट तक आपको गहरी सांस लेना है। अपने आज्ञा चक्र पर भगवान काल भैरव की कल्पना करें और पुष्प चढ़ा करके मानसिक रूप से पूजा करें। किसी विशिष्ट इच्छा जैसे नौकरी, विवाह, स्वास्थ्य की पूर्ति के लिए सच्चे मन से प्रार्थना करें। रुद्राक्ष की माला से कम से कम 108 बार जो मंत्र मैं बता रहा हूं इस मंत्र का जाप करें, नहीं तो कम से कम 15 से 20 मिनट तक इस मंत्र का जाप करें। अगर आप माला से जाप करेंगे तो 108 बार करें। अगर माला से आप जाप नहीं करना चाहते हैं तो कम से कम 108 बार इस मंत्र का जाप अवश्य करें। अगर आप इन मंत्रों का जाप करेंगे तो निश्चित रूप से आपकी जो इच्छा होगी वो इच्छा पूर्ण हो जाती है, क्योंकि हम लोग एक साथ ये मेडिटेशन कर रहे हैं। बहुत सारे लोग एक साथ ज्वाइन करेंगे, एक साथ ये मेडिटेशन करेंगे। क्योंकि एक साथ ये मेडिटेशन करेंगे इसलिए इसका प्रभाव कई गुना ज़्यादा होगा। और जब आप इसको कर लेंगे तो इसका जो फल है आपको बहुत ही जल्द मिलेगा। तो निश्चित रूप से आप इन मेडिटेशन को जो 5 दिसंबर है मॉर्निंग में 7 से 7:30 के बीच में ज्वाइन कीजिए, और नहीं तो आप इवनिंग इवनिंग में भी, शाम के समय में भी 7 से 7:30 के बीच ज्वाइन कर सकते हैं। सबको एक साथ बैठना है। मैंने आपको ये दिशा निर्देश दिया है कि कैसे आपको बैठना है। आप अगर एक साथ ये करेंगे तो निश्चित रूप से आपकी कामना पूर्ण होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों सगे संबंधों के साथ भी शेयर करें, ताकि वो भी अगर इस मेडिटेशन में पार्टिसिपेट करते हैं तो उसका जीवन भी बहुत ही सुखमय होगा। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।